हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सीखेंगे तीन इंच की बाजू बनाना नाप वाले ब्लाउज से नाप लेकर। तो फ्रेंड्स देख सकते हो ये हमारा नाप वाला ब्लाउज है। तो फ्रेंड्स इसी के नाप के हिसाब से हम बाजू बनाएँगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखना है, बीच में स्किप नहीं करना है, जिससे हर एक स्टेप अच्छे से समझ में आए, कोई स्टेप छूटे नहीं। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमने अच्छे से ब्लाउज को मिलाकर रख लिया है। जो हमारी बाजू लगी हुई है, जहाँ से हमारी शोल्डर की सिलाई लगी हुई है, तो वहीं से हम टेप को रखेंगे। और जहाँ आर्म होल की फिटिंग की सिलाई लगी हुई होती है तो वहीं तक हम टेप को रखेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमारा जो आर्म होल है वो सेवन इंच है। तो फ्रेंड्स अगर हम नाप वाले ब्लाउज से अगर हमें बाजू का नाप लेना होता है तो हम आर्म होल का नाप इसी तरह से लेते हैं। अब हम लंबाई का नाप लेंगे। लंबाई हमारी सवा तीन इंच है। तो फ्रेंड्स अब हम नीचे आर्म होल की साइड देखेंगे जहाँ से हमारी फिटिंग की सिलाई लगी हुई होती है। तो फ्रेंड्स नीचे की साइड हमारी बाजू डेढ़ इंच है, ऊपर की साइड सवा तीन इंच और नीचे की साइड डेढ़ इंच। तो फ्रेंड्स अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल pari beauty parlour and silai boutique channel को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे जो भी वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हो ये हमारा मेन फैब्रिक है जिस पर हम baju ki cutting करेंगे। तो इसमें से पार्ट्स की कटिंग को हम कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स हमने फैब्रिक को टू लेयर में बिछा लिया है। फिर से हम फैब्रिक को एक बार फोल्ड करेंगे क्योंकि दोनों बाजू की हम एक बार में ही कटिंग करेंगे। तो देख सकती हो फ्रेंड्स हमारा फैब्रिक चार लेयर में हो गया है। अब हम टेप को रखेंगे, एक निशान हम बिल्कुल सीधा स्ट्रेट लगा लेंगे, कटिंग कर देंगे क्योंकि जो नीचे की साइड हमारा तिरछा कपड़ा होता है वो निकल जाता है कट करने से। अब हम बॉटम के लिए नीचे की साइड निशान लगाएंगे। बॉटम की चौड़ाई हम एक इंच रखेंगे। तो फ्रेंड्स लगभग हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे क्योंकि हाफ इंच फोल्ड होगा, उसके बाद में एक इंच फोल्ड होगा। तो देख सकते हो फ्रेंड्स एक निशान हमने हाफ इंच का लगाया हुआ है, फिर एक निशान हमने पूरा एक इंच का सीधा स्ट्रेट कर दिया है। तो फ्रेंड्स हम बॉटम की चौड़ाई एक इंच रखेंगे क्योंकि हम हैंड से तुरपाई करेंगे। अब हम आर्म होल की गुलाई का निशान लगाएंगे। तो फ्रेंड्स जो हमारा नाप वाला ब्लाउज है उसका आर्म होल सेवन इंच है, तो हम सेवन इंच पर निशान लगा लेंगे। डेढ़ इंच इसमें हम मार्जिन रखेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमारा जो पूरा फैब्रिक है वो साढ़े आठ इंच है। तो फ्रेंड्स साढ़े आठ इंच से कम फैब्रिक ना हो, अगर कम हो तो इसमें जोड़ लगा लें।
लेकिन कम फैब्रिक नहीं होना चाहिए साढ़े आठ इंच से, क्योंकि फ्रेंड्स सीना हमारा चौंतीस इंच है। अगर हम कम फैब्रिक रखेंगे, जब हम बाजू को आर्मोल में अटैच करेंगे तो हमारी बाजू कम पड़ जाएगी। तो फ्रेंड्स अब हम लेंथ का निशान लगाएँगे तो हमारी लंबाई सवा तीन इंच है, हम सवा तीन इंच पर निशान लगाएँगे। हाफ इंच इसमें हम सिलाई के लिए लेंगे, सीधा लाइन बना देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हो जो हमने लाइन बनाया हुआ है, जो हमने मार्जिन लिया हाफ इंच, उसी लाइन से हमने सीधा किया हुआ है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स लगभग हमारा पौने चार इंच यहाँ फैब्रिक है, पौने चार इंच पर निशान लगा हुआ है, चार इंच में दो पॉइंट कम है। तो हाँ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। फ्रेंड्स आपके एक सब्सक्राइब से हमारे अंदर बहुत खुशी होती है, क्योंकि कुछ तो हमने अच्छा बताया है जो हमारे फ्रेंड्स को अच्छा लगा और हमें सपोर्ट किया है। तो फ्रेंड्स नाप लेकर हम दोबारा से दिखाएंगे। लंबाई हमारी सवा तीन इंच है, आर्म होल की गुलाई सेवन इंच है यानी कि सात इंच है। बाजू की चौड़ाई नीचे की साइड डेढ़ इंच है। तो फ्रेंड्स अब हम खुली साइड पर निशान लगाएंगे डेढ़ इंच का, आधा इंच सिलाई के लिए लेंगे। जहाँ से हमने सिलाई के लिए मार्जिन लिया हुआ है तो वहीं से सीधा लाइन खींचेंगे। तो फ्रेंड्स आर्म होल की गुलाई सेवन इंच है तो हम सेवन इंच पर निशान लगाएंगे। बचा हुआ फैब्रिक हमारा मार्जिन रहेगा। तो फ्रेंड्स अब हम बॉटम की चौड़ाई देखेंगे तो बॉटम की चौड़ाई हमारी सिक्स इंच है। तो बॉटम की चौड़ाई का निशान हम छः इंच पर लगा लेंगे, सीधा लाइन खींच देंगे, डेढ़ इंच मार्जिन का लाइन खींच देंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमने निशान लगा लिए हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ नीचे की साइड बॉटम की साइड देख सकते हो फ्रेंड्स, बॉटम की जो चौड़ाई हमने सिक्स इंच लिया हुआ है फ्रेंड्स। तो यहाँ आपकी जितनी चौड़ाई हो उतनी रखें। हमने सिक्स इंच पर निशान लगाया हुआ है, आप सिक्स इंच पर निशान ना लगाएं, आपका जितना मोहरी हो उतना निशान लगाएं। डेढ़ इंच या दो इंच जितना फैब्रिक हो उस हिसाब से मार्जिन ले लें। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स हमने जब आर्म होल का निशान सेवन इंच पर लगा लिया है तो फ्रेंड्स हमारा डेढ़ इंच ही इसमें मार्जिन बचा है, तो हमने डेढ़ इंच ही मार्जिन लिया हुआ है। तो फ्रेंड्स आर्म होल की साइड थोड़ा समझ लेना है, क्योंकि जो बिगनर्स फ्रेंड्स होती हैं तो वो आर्म होल की गुलाई सही से नहीं दे पाते हैं, जिससे उनका बाजू पूरा ख़राब हो जाता है, सही फिटिंग नहीं आती है।
तो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हो, सबसे पहले तो हम गलती बताएँगे जो फ्रेंड्स हमारे करते हैं। जहाँ से हमारा मार्जिन का लाइन खिंचा हुआ है तो वहीं से आर्मोल में गुलाई का शेप दे देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हो, जब हम बाजू में फिटिंग की सिलाई लगाएँगे तो यहाँ देखिए बाजू की हमारे नीचे की साइड चौड़ाई बढ़ जाएगी, ऊपर की साइड कुछ इस तरीके से शेप देते हैं। तो फिर से दिखाएँगे फ्रेंड्स, नीचे से मार्जिन की साइड से गोलाई का शेप लाकर बिल्कुल ऊपर तक एंड कर देते हैं। जो कि फ्रेंड्स ये निशान हमारे बिल्कुल गलत है। इस तरीके से अगर बाजू में निशान लगाएँगे कभी भी हमारी बाजू सही नहीं आएगी। अब हम सही निशान बताएँगे तो फ्रेंड्स बंद साइड से हम डेढ़ इंच का एक निशान लगाएँगे, जो नीचे की साइड फिटिंग का निशान लगा हुआ है और जो हमने ऊपर की साइड डेढ़ इंच का निशान लगाया हुआ है। तो नीचे की साइड से निशान लाकर ऊपर की साइड डेढ़ इंच में हम मिलाएँगे कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स ये निशान हमारा बिल्कुल निशान परफेक्ट है। तो हमारा देख सकते हो फ्रेंड्स, अगर इस तरीके से निशान लगाएँगी तो हमारा बाजू का शेप इतना अच्छा आएगा, बिल्कुल भी कम ज़्यादा बाजू नहीं होगी। जितना नाप होगा बाजू का, जितना हम नाप से बाजू को बनाएँगे उतना ही हमारा नाप आएगा। इसी निशान पर हम कटिंग कर लेंगे जिस तरीके से हमारे निशान लगे हुए हैं। तो फ्रेंड्स हमने हर एक स्टेप अच्छे से समझाया है। फ्रेंड्स अगर हमारे समझाने का तरीका अच्छा लगता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो फ्रेंड्स अब हम बाजू में कट लगाएँगे। सबसे पहले बॉटम की साइड कट्स लगाएँगे जहाँ से हम बाजू को फोल्ड करेंगे। फिटिंग के साइड कट्स लगाएँगे, बीचों बीच बाजू में कट्स लगा लेंगे। अब हम बाजू को ओपन कर देंगे, पूरा खोल लेंगे बाजू को। तो फ्रेंड्स जब भी बाजू की कटिंग करते हैं तो बाजू के फ्रंट साइड में हम छांट देते हैं। तो जहाँ से हमारे बाजू में आर्म होल में जहाँ से हमारा निशान लगा हुआ है डेढ़ इंच का, तो देख सकते हैं फ्रेंड्स उसको हम डार्क कर देंगे। तो फ्रेंड्स इसी निशान से पहले हम निशान लगा लेंगे। तो हाफ इंच की गहराई में निशान लगा लेंगे। अब हम कटिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमने कटिंग कर दिया है, जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट्स लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स इससे क्या है फ्रेंड्स, हमें याद रहेगा कि ये हमारा फ्रंट पार्ट्स है। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमने पूरे बाजू की कटिंग को कर लिया है। अगर इस तरह से हम बाजू की मार्किंग करेंगे और बाजू की कटिंग करेंगे तो हमारा बाजू का फिटिंग इतना अच्छा आएगा फ्रेंड्स, बिल्कुल भी ना तो झोल आएगा ना तो चुन्नट बनेगी बाजू में। तो फ्रेंड्स जो निशान हमने लगाया हुआ है इस पर हम सिलाई लगा लेंगे।
नीचे की साइड फोल्ड कर देंगे जो हमारा निशान स्ट्रेट लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब हम मेजरमेंट लेके दिखाएँगे तो जितना बाजू हमारा है उतना ही रहेगा। तो देख सकती हैं फ्रेंड्स, नीचे की साइड चौड़ाई हमारी डेढ़ इंच रहेगी, ऊपर की साइड चौड़ाई हमारी सवा तीन इंच रहेगी।